मैंने ये एनिमे लगभग एक साल पहले देखा था, लेकिन अब मुझे याद नहीं आ रहा था कि यार मैंने इसके सीजन्स कितने देख लिए थे। फिर भी मैंने जब इसको दोबारा देखा मुझे इसने बोर नहीं किया। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करूंगा Seven Deadly Sins एनिमे के बारे में। टोटल इसके अंदर अभी तक तीन सीजन जो है वो कंप्लीट आ चुके हैं, फोर्थ सीजन इसका चल रहा है, बट मैंने अभी तक इसका मतलब दोबारा से इसका फर्स्ट सीजन ही देखा है, तो उसके बारे में बात करेंगे। तो आप लोगों को थोड़ी बहुत इस एनिमे की कहानी बता देता हूँ। एक किंगडम होता है लियोनस, शायद मैंने उसका नाम सही से लिया। तो वहां पर ये जो लोग थे Seven Deadly Sins थे, वहां पर इनके ऊपर ये इल्जाम लगाया गया कि ये तख्ता पलट करना चाहते हैं, मतलब सत्ता बदलना चाहते हैं, और वहां पर इन्होंने एक होली नाइट को भी मार भी दिया। यानी कहें कि एक जो शूरवीर जो होते हैं ना, जो रक्षा करने वाले होते हैं, उनको इसको एक इंसान को इन्होंने मार भी दिया था, जारथा या जमारथा शायद वही नाम था, पर प्रोनाउंसिएशन में गड़बड़ हो रही है मेरे से। तो सारे के सारे जो Holy Knights थे वो इसके खिलाफ हो जाते हैं, और फिर ये जो Seven Deadly Sins है, ये जो सात लोग हैं वहां से वो चले जाते हैं। अब किसी को नहीं पता होता ये कहाँ गए, जिंदा है या मर गए। दस साल बीत जाते हैं इस बात को। फिर दस साल बाद जो उसी किंगडम है, लियोनस जो किंगडम है, उसी की एक प्रिंसेस इन Seven Deadly Sins को ढूंढने निकलती है, क्योंकि ये चाहती है कि जो ये Holy Knights हैं इन्होंने अब कब्जा कर लिया है उसी किंगडम के ऊपर, उसके जो पिता हैं, जो राजा हैं, उसको एक तरीके से बंदी बना के रख लिया। अब जो इन जो Seven Deadly Sins थे, इन सात लोगों को इन्होंने एक प्लान के थ्रू उस किंगडम से बाहर भेजा था, क्योंकि ये बीच में आने वाले थे। देखो टेंशन ना लो, मैं आप लोगों को स्पॉइलर नहीं दे रहा हूं, ये एक बेसिक सी आप लोगों को स्टोरी बता रहा हूं। अब यहां पर जो ये Elizabeth जो रानी, रानी नहीं प्रिंसेस है, अब इन सातों को ढूंढकर इकट्ठा करके Holy Knights के खिलाफ उनको खड़ा करना चाहती है, ताकि वो उनको रोक सके और वो अपने पिता को आजाद करवा सके। इस एनिमे के अंदर सुपरनैचुरल पावर भी है, लेकिन ये शाओनिन एनिमे नहीं है। कहीं सोचो कि यार इसमें शाओनिन नारुतो जैसे कुछ हो, वैसा इसमें नहीं है। और साथ ही साथ इसके अंदर मिस्ट्री है, थ्रिल है, कॉमेडी है। देखो यार कॉमेडी में मुझे एक इंसान बहुत ज्यादा पसंद आया, उसका नाम है कैप्टन Meliodas। कैप्टन मतलब कि सात Seven Deadly Sins है, इन सातों में से जो कैप्टन है उसकी का नाम Meliodas है। अब यार ये बंदे की जो कॉमेडी इसने की है, मतलब जैसी इसकी हरकतें हैं वो बहुत कमाल की थी देखकर। मतलब जब भी ये Elizabeth के साथ होता था ना, ये समझ जाओगे जब आप इसको देखोगे। अभी फिलहाल फर्स्ट सीजन में इसके 24 एपिसोड है। अब देखो यार 24 एपिसोड में ये जो सातों जो है वो अलग हो चुके थे ये 10 साल पहले। अब यहां पर जो इन सातों को एक एक करके इकट्ठा मतलब मिलाया जा रहा है, इनके बारे में कभी कहानी नहीं बताई गई। सिर्फ एक ही जो है वो एनिमे करेक्टर है जिसका नाम होता है किंग, इन Seven Deadly Sins में हार्ली क्विन उनको कहा गया है। किंग जो है वो उसका क्या फेरी टेल्स का शायद राजा होता है या फॉरेस्ट का, ऐसा कुछ वो राजा होता है उसका, अब मुझे नाम याद नहीं आ रहा प्रॉपरली। तो वहां का जो राजा होता है वो उसी की कहानी बताई गई है कि एक्चुअल में कहां से आया है, इसकी स्टोरी क्या थी, कितने साल पहले अपने घर से निकला था। इसकी एक बहन भी थी एलाइन, एलिन, हाँ एलिन उसका नाम था, तो उसकी एक बहन भी थी। तो ये सब चीजें जो है इसकी कहानी के बारे में बताया जाता है, लेकिन और किसी की कहानी इसमें नहीं दिखाई जाती। हाँ थोड़ा बहुत Meliodas के बारे में बता दिया जाता है कि 10 साल पहले जो है उससे जो जिस लड़की से प्यार करता था उसका कत्ल हो गया था, अब किसने किया अब ये इसमें चीजें नहीं बताई गई। और जो बाकी के करेक्टर जैसे Diana, बान, Gowther, मार्लिन और एक और करेक्टर है इसके अंदर वो जो नहीं दिखाया गया अभी फर्स्ट सीजन के अंदर, जो सेकंड सीजन में इंट्रोड्यूस होगा एस्केनोर। अब ये बंदा ना काफी धांसू है यार। इस Anime Series की सबसे अच्छी बात मुझे ये लगी कि इसके अंदर जितने भी करेक्टर है एनिमे जो Seven Deadly Sins के जो सातों हैं या फिर जो साइड एनिमे करेक्टर है उनकी भी एक स्टोरी दिखाई जाएगी, क्योंकि मुझे याद आ रहा है कि मैंने इससे ज्यादा देख लिया, तो इनके साथ इनकी जो कहानी दिखाई जाएगी इससे क्या होगा कि हमें ये एनिमे समझने में हेल्प मिलेगी, इन करेक्टर से जुड़ने में हेल्प मिलेगी और काफी अच्छा लगे कि हाँ इनके बारे में बताकर इससे इससे एनिमे यार और ज्यादा इंटरेस्टिंग हो जाता है। और साथ ही साथ इस एनिमे में केवल फाइटिंग ही नहीं, लव स्टोरी भी दिखाई गई, एक नहीं दो नहीं तीन, वैसे चार दिखाई गई, लेकिन चौथी की मैं बात नहीं करूंगा। जो तीन जो लव स्टोरी है, एक तो Elizabeth और Meliodas की। यार ये बंदा जो है यार जो हरकतें इसके साथ करता है Elizabeth के साथ, मैं बता तो नहीं सकता, लेकिन काफी इंटरेस्टिंग होती है देखने में यार, काफी हंसी आ जाती है जब ये करता है। और जैसे ही Elizabeth के ऊपर कोई भी आंच आ जाए, इसका जो चेहरा होता है ना सामने जो आता है एकदम ही अलग होता है। अब देखो यार Meliodas की एक डार्क साइड भी है, वो जैसे उसके चेहरे के ऊपर एक निशान आ जाता है। अब ये निशान क्या है देखो इसके बारे में अभी तक इसमें प्रॉपरली नहीं बताया गया। और साथ ही साथ इसके साथ बहुत सारे सवाल हमारे सामने खड़े होते हैं जब ये सीजन फर्स्ट खत्म होता है। I am damn sure कि भैया आने वाले जो सीजन है हमें उसका जवाब मिल जाएगा। फॉर एग्जाम्पल कि जैसे ये दस साल जब ये सात दस सातों अलग कैसे हो गए, कहाँ थे, क्या कर रहे थे, अचानक से अब कैसे मिल रहे हैं, अब इनको कैसे यकीन, तो बहुत सारे सवाल जो है हम खड़े हो जाते हैं। लेकिन Meliodas का एक जो मुझे लगा कि यार इसकी जो डार्क मिस्ट्री है वो यार इसके पास इतनी पावर कहाँ से आ रही है, ये मैं जानना चाहता हूँ, क्योंकि मुझे जहां तक याद आ रहा है मैंने इतना आगे तक नहीं देखा था। मैंने थोड़ा बहुत हाँ जहां पर बैन की स्टोरी दिखाई जाती, बैन जो ये इंसान मर नहीं सकता कभी, इसकी जो स्टोरी दिखाई जाती थी सेकंड सीजन में आएगा, तो मैंने उस तक ही वहां, वहां तक ही मैंने देखा है। जो दूसरी जोड़ी है वो है बैन और एलिन की। अब एलिन जो है वो किंग की बहन है। अब यहां पर ये जो दो दोनों मिलते हैं और जैसे इनके बीच की जो रिलेशनशिप दिखाई गई बहुत थोड़ी सी है, मतलब जो इनके बीच में मिलना हुआ, कुछ टाइम एक दूसरे को जानना, और जिस तरीके से एलिन बहन से कनेक्ट होती है और जैसे मतलब वो अपनी जो बहन के लिए करती है वो यार कमाल का होता है। और ये जो इंसान होता है ये कभी मर नहीं सकता। अब क्यों नहीं मर सकता, इसके पीछे एक स्टोरी है, वो इसमें दिखाई गई है। और जिस तरीके से ये एलिन को प्यार करता है, इसके लिए भाई साहब वो किसी भी हद तक जा सकता है, इवन अपनी जान देने के लिए वो बिल्कुल नहीं डरेगा। कहता भी है कि यार मेरी जान ले लो और इसको वापस जिंदा करो, क्योंकि एलिन जो है वो मर जाती है और इसको जिंदा करने इसका एक मकसद बन जाता है कि जैसे तैसे एलिन को ये जिंदा करे। अब मर तो सकता है लेकिन ये इतना ज्यादा खतरनाक है, ये किसी को मार भी सकता है, मतलब किसी को भी, ये किसी को नहीं छोड़ने वाला होता। और जो तीसरी स्टोरी है वो डियाना और किंग के बीच है। अब देखो यार इसको वन साइड लव ही कहूँ, क्योंकि यार इसमें जो किंग है वो डियाना से प्यार करता है, डियाना शायद मैंने उसका नाम सही से ले रहा हूँ। अब डियाना जो है वो किंग से प्यार नहीं करती, वो Meliodas से प्यार करती। अब उसके पीछे भी एक कहानी, अब बहुत सारे राज हैं यार, वो एक एपिसोड मतलब एक सीजन में तो खुलने से रहे। अब काफी सारे ये सोचेंगे कि यार चौबीस एपिसोड है यार, इतना ज्यादा लंबा सीरीज कौन देखे, इसके और भी सारे बहुत सारे सीजन है।
देखो यार 24 एपिसोड तो है, लेकिन आप इसका इंट्रो और आउट्रो हटा दो हर एक एपिसोड का तो 19 मिनट का ही एपिसोड बजाता है। <laughs> 24 एपिसोड तो नाम के ही है। और जिसके अंदर जो विलन दिखाया जाए, यानी जो अपोजिट कैरेक्टर है, वो तो शुरुआत है, असली तो आने बाकी है। और आप लोगों को ये लीगली देखने को मिल जाएगी नेटफ्लिक्स पे, नेटफ्लिक्स ने इसे परचेज कर रखा है। इंग्लिश में डब मिलेगी, साथ में सबटाइटल भी मिलेंगे। लेकिन यार ये हिंदी का राग मत अलापना, क्योंकि यार हिंदी एनिमे से बहुत छत्तीस का आंकड़ा है अभी दोनों के बीच में, ये दोनों एक साथ नहीं आ सकती, टाइम लगेगा। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि नहीं आएंगी कभी, अभी फिलहाल तो शायद टाइम लगेगा। जैसे जैसे पॉपुलैरिटी बढ़ेगी एनिमे की तो डिमांड जैसे बढ़ेगी तो ऑब्वियसली भारत के अंदर भी ये जो लोग हैं वो एनिमे को हिंदी में डब करने के लिए तैयार हो जाएंगे। वो तो आने वाला टाइम ही बताएगा। मुझे इसकी स्टोरी काफी ज्यादा पसंद आई, इसके एनिमे करेक्टर मुझे काफी ज्यादा पसंद आए, जो इसके अंदर फाइटिंग सीन है वो काफी अच्छे हैं। और इसमें साथ ही साथ केवल सुपर पावर के साथ साथ friendship, love, mystery, thrill, comedy, बहुत सारे जो जॉनर हैं इसके अंदर डाले गए हैं जो काफी अच्छा बना देता है इस एनिमे को और देखकर काफी अच्छा भी लगता है। तो मेरी तरफ से इस एनिमे को मैं दूंगा 8.5 आउट ऑफ 10 सर। अगर आप लोगों ने इस सीरीज को देख रखा है तो प्लीज comment करना कि आप लोगों को कैसी लगी। अगर नहीं देखा तो एक बार जरूर ट्राई करना, एक ही एपिसोड या दो एपिसोड देखना, आप लोगों का ऑटोमेटिकली इसके अंदर इंटरेस्ट बन जाएगा और आप अपने आप को रोक ही नहीं पाओगे इसको देखने के अलावा। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।